जय बाबा के दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज आपको बताऊंगा कि Jan aadhar card घर बैठे कैसे download करें, अपने फ़ोन से Jan aadhar card kaise download kare. आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं मित्रा पे जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे अपना Jan aadhar card download कर सकते हो। दोस्तों ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, ये वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत कीजिए। और दोस्तों अगर मेरे चैनल पे नए हो तो यार दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो घर बैठे पहुंचाने वाला हूं। चलो चलते हैं और देखते हैं कैसे अपना घर बैठे Jan aadhar card download करें। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद जैसे सर्च बार में लिखना है आपको Jan aadhar card download, Jan aadhar card download. जैसे ही ये लिखोगे आपको ऊपरी ऊपर, अ, साइट आएगी इसकी कि know your Janaadhar ID, Janaadhar Yojana government of rajasthan। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों और इसके बाद में ऐसा इंटरफेस आएगा और लिखा हुआ मिलेगा know your Aadhaar, a, sorry Jan Aadhaar ID. इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो आपके पास देखो तीन चार चीज़ हैं वो लगा के आप शो कर सक, करवा सकते हो, Jan aadhar card download कर सकते हो। जैसे इसमें लिखा हुआ है फैमिली आईडी, एसी के आईडी, आधार, मोबाइल नंबर, यानी जन आधार नंबर हो या फिर जन आधार की रसीद के नंबर हो या अपना खुद का आधार कार्ड हो या फिर उसमें जुड़े हुए जन आधार में मोबाइल नंबर हो कोई भी। तो देखिए आपको एक शॉर्ट चीज़ बता दूं कि मतलब ये जो एक्स्ट्रा चीज़ बता रहा हूँ मोबाइल नंबर के अलावा कि आधार नंबर है, ये नंबर है, जन आधार नंबर है, रसीद नंबर, इनसे जल्दी से शो नहीं करता। तो आप ऐसे कहोगे कि बाद में कि यार ये क्या बता दिया, तो आपको आप, अ, सिंपली क्या के लिए, अ, लिखना है आपको यहाँ पे कि अपना मोबाइल नंबर लिखना है। जैसे मेरे मोबाइल नंबर हैं 9610 और ये नंबर लगा दिया। नंबर लगाने के बाद जैसे ही कैप्चा आ रहे हैं यहाँ पे, तो मैं ये कैप्चा डाल देता हूँ। और कैप्चा डालने के बाद नीचे देखो खोजे का ऑप्शन आ रहा है, खोजे पे दबाएंगे तो हमें नाम शो करने लगेगा, नाम, मोबाइल नंबर, लास्ट के चार अंक, और इसके आगे है सेलेक्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। नीचे है ई के वाई सी जन आधार, फिर इस पे क्लिक करना है और ये परमिशन मांग रहा है, ओके ओके प्रेस करेंगे, अपने फ़ोन में एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ प्रेस करना है। देखिए मेरे फ़ोन में अभी ओ टी पी नहीं आया, ओ टी पी आ जाता है, वेट कीजिए आप। देखिए दोस्तों ओ टी पी आ गया और लगा देता हूँ ओ टी पी मैं।
जैसे ओटीपी लगाओगे उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करोगे तो देखो एनरोलमेंट आईडी आपको शो करने लग जाएगी, जनाधार आईडी शो करने लग जाएगी और लास्ट में ई कार्ड डाउनलोड ये जो है इस पे आप क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके पास अपना Jan aadhar card शो करेगा, डाउनलोड हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आपका Jan aadhar card download हो गया है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी। तो अगर दोस्तों इंटरेस्टिंग लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर दीजिए। Thank you दोस्तों।